कि नेक्स देखते हैं इस्पेसिफिक फ्यूल कंजप्शन हम लोग इसको बहुते हैं मतलब किसी इंजन में एक यूनिट पावर जनेरेट करने के लिए उसमें जितना फ्यूल की मात्रा होती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं जितना फ्यूल लगेगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे specific fuel consumption बोलते हैं ठीक है तो जो specific fuel consumption होता है वो क्या होगा specific fuel consumption equals to क्या होगा quantity of fuel used मतलब per second आप कितने केची उस पर fuel add करते हो divided by power developed by engine और उस पर power कितना generate होता है into 36 hundred की बराबर होता है ठीक है तो यहां पर और हम लोग क्या लिख सकते हैं quantity of fuel used जिसको हम लोग small aim से divided by power developed by engine power developed हम लोग किसको बोलते हैं यहां पर power कितना developed होगा है तो ब्रेक होर्स के बराबर तो यहां पर हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं ब्रेक होर्स पावर यहां पर ब्रेक पावर into क्या हो जाएगा 36,000 sorry hundred के बराबर हो जाएगा specific fuel consumption equals to क्या हो जाएगा quantity of fuel use divided by power developed by engine into 36 hundred के बराबर होगा ठीक है झाल